Dear students, today we are going to learn the textual exercise of the chapter We Are Not Afraid to Die If We Can All Be Together. आज हम chapter 2 की एक्सरसाइज करने जा रहे हैं आपके class 11th की, जिसका नाम है यदि हम सब एक साथ रह सकते हैं तो हमें मृत्यु से भी डर नहीं है, मृत्यु से भी भय नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। So the first question is list the steps taken by the captain. Captain के द्वारा जो स्टेप्स लिए गए हैं, जो कदम उठाए गए हैं, उनके बारे में बताइए। तो उसमें पहला क्वेश्चन है to protect the ship when the rough weather began. जब खराब मौसम हुआ, जब मौसम का खराब होना शुरू हुआ, तो शिप को प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको बचाने के लिए कैप्टन ने क्या किया? तो आंसर देखिए, the captain decided to slow down its speed. Captain जो है उसने डिसाइड किया कि हम शिप की, जहाज की जो स्पीड है उसको स्लो कर देते हैं। To protect the ship when the rough weather began. Therefore he dropped the storm jib. इसलिए उसकी गति को धीमी करने के लिए उसने जो स्टॉर्म जिब होती है, जो वो, आ, कपड़े का बंधा हुआ एक लकड़ी होती है या लोहे की रॉड होती है जिसमें एक कपड़ा बंधा होता है, उसको उन्होंने नीचे कर दिया। And tied the heavy mooring rope, और बांधने वाली एक हैवी रस्सी जो है वो स्टर्न यानी पिछले हिस्से में बांध दी। दे डबल रेस्ड एवरीथिंग, उन्होंने हर चीज़ को अच्छे मजबूती के साथ दो दो बार बांध दिया। दे अटैच्ड लाइफ लाइन्स, उन्होंने अपनी जो लाइफ लाइन बोट्स थी उनको भी अटैच कर दिया। एंड वो iron skin and life jackets, और वो आयरन स्किन और लाइफ जैकेट्स जो हैं वो भी पहन लिए। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है to check the flooding of water in the ship. Ship जब टूट गया था, उसमें क्षति आई थी, नुकसान पहुंचा था, तो उससे पानी जो अंदर आ रहा था उसको चेक करने के लिए, उसको रोकने के लिए क्या किया था इन्होंने, कैप्टन ने? आंसर देखिए, the to check the flooding of water in the ship, ship में जो आता हुआ पानी था उसको रोकने के लिए the captain put waterproof hatch which covered the gaping hole. उसने एक जो वाटरप्रूफ उनके पास हैच थी, उसको हैच को कवर करने के लिए जो वाटरप्रूफ कपड़ा था उसको गैपिंग होल में से गैपिंग होल में लगा दिया। ही स्ट्रेच कैनवास, और जो कैनवास था, कैनवास एक मोटा कपड़ा होता है वाटरप्रूफ, उसको भी उन्होंने फैला दिया।
रैरी एंड हर्ब, ये दोनों क्रू मेंबर थे, उनके चालक दल के सदस्य थे। Larry and Herb were pumping out water, ये दोनों जो चालक दल के सदस्य थे ये लगातार पानी बाहर फेंक रहे थे। When his hand pumps were blocked, जब उनका हैंड पंप ब्लॉक्ड हो गया, चोक हो गया, and his one electric pump short circuited, और जब उनका एक इलेक्ट्रिक पंप यानी बिजली से चलने वाला पंप भी शॉर्ट सर्किट हो गया, he found a hand pump and spare electric pump. तो उन्होंने देखा कि हमारे पास एक स्पेयर यानी स्पेयर बाकी जो है एक खाली जो इस हैंड पंप है वो मिल गया और एक इलेक्ट्रिक पंप मिल गया। He connected it to an out pipe and started it. उन्होंने उस इलेक्ट्रिक पंप को बाहर के पाइप से कनेक्ट किया और उसको चालू कर दिया। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखिए, पहले में दो क्वेश्चन थे, अब ये दूसरा question. Describe the mental condition of the voyagers on fourth and fifth January. चार और पाँच जनवरी को वाइजर जो होते हैं वो समुद्री यात्री कहलाते हैं, जो समुद्र की यात्रा करते हैं, लंबी यात्रा। तो उनकी मेंटल कंडीशन क्या थी, उनकी मानसिक स्थिति क्या थी, उसको डिस्क्राइब करिए। तो चलिए आंसर देखते हैं। ऑन जनवरी फोर, मतलब जन चार जनवरी को, the voyagers felt great relief after 36 hour of continuous pumping out water. चार जनवरी को जो यात्री थे, जो चालक दल के सदस्य थे, उन्होंने थोड़ा राहत की सांस ली थी। क्यों? क्योंकि वो 36 घंटे लगातार पंप कर रहे थे पानी। The water was now last few centimetre. अब जो पानी था जहाज के अंदर वो कुछ सेंटीमीटर ही बचा था। They ate their first meal in almost two days. उन्होंने लगभग दो दिनों में अपना पहला खाना खाया था। हाउएवर एट 4 पी एम, हालांकि शाम को चार बजे, the weather again became grim, जो मौसम था वो फिर से खराब होना शुरू हुआ। As the black clouds began to build up, जैसे कि काले बादल जो थे वो आसमान में बिल्ड अप होने लगे। The sea rose higher, और जो सी है, समुद्र है, वो भी उफनाने लगा, मतलब उसमें लहरें उठने लगी। By the early morning of January five, जनवरी पाँच जनवरी की सुबह होते होते द सिचुएशन वाज वर्स, जो सिचुएशन थी, जो स्थिति थी, वो बहुत ख़राब हो गई थी। This gave them mental stress, और इस चीज़ ने उनको फिर से एक तनाव में डाल दिया था।
इसके बाद देखिए question number third, describe the shift in the narration of events as indicated in the three section of the text. Give a subtitle to each section. आप इस चैप्टर में आई हुई तीन परिस्थितियों के बारे में बताइए और उन हर तीन स्थितियों का अलग-अलग, आ, वो भी दीजिए, आ, शीर्षक दीजिए। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट सेक्शन। फर्स्ट सेक्शन में आपके है beginning of the round the voyage. Voyage इसको बोलते हैं, voyage समुद्री यात्रा की शुरुआत। जो उनकी लंबी सु-, अ, समुद्री यात्रा थी उनकी शुरुआत हुई है फर्स्ट सेक्शन में। ये आपका टाइटल हो गया। इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए। The first section was cheerful. उन दोनों, अ, सबका फर्स्ट सेक्शन जो था यानी प्रथम पड़ाव जो था वो बड़ा ही खुशनुमा था। एंड फुल ऑफ होप, और सब लोग आशा से भरे हुए थे, उत्साहित थे। As the family began their planned voyage, जैसा कि वो जो फैमिली थी उन्होंने अपनी voyage जो थी समुद्री यात्रा उसकी प्लानिंग की। They build a ship, उन्होंने एक शिप तैयार किया, एक जहाज तैयार किया और उसका नाम दिया wavewalker, which was a 23 metres long. वो जो जहाज था वो लगभग 23 मीटर लंबा था। 30 टन वुडन हल्ड शिप, और वो 30 टन वजनी था और उस शिप को बनाने में जो बेस था वो लकड़ी का बनाया गया था। इसके बाद जो सेकंड सेक्शन है वो है struggle with waves and bad weather. दूसरे स्थिति में क्या हुआ है कि उनको खतरनाक समुद्री लहरों और खराब मौसम से संघर्ष करना पड़ा, स्ट्रगल करना पड़ा। ये आपका शीर्षक हो गया, टाइटल हो गया। अब आगे देखिए, दे फेस्ड एट्रोशस वेदर, उन्होंने बहुत खराब मौसम का सामना किया। एट्रोशस मीन्स होता है, आ, very bad, violent. The gigantic waves almost capsized the ship. जो बड़ी बड़ी, जाइगेंटिक मीन्स होता है वेरी लार्ज, बड़ी बड़ी जो तरंग, अ, लहरें थीं वो लगभग शिप को डुबा ही दी थी। The narrator and his family, narrator यहाँ वो कैप्टन है, ठीक है। The narrator and his family members got injured seriously. जो नैरेटर है यानी इस पार्ट को लिखने वाला, कहने वाला है, वो और उसके फैमिली मेंबर जो थे वो बुरी तरह से, अ, चोटिल हो गए थे। The narrator and other two crewman, narrator और बाकी के जो दो क्रूमैन थे, रैरी पे, रैरी विजिल और हब सिजलर, वो pumped out water from the ship for continuous 36 hour. ये तीनों मिलकर लगातार 36 घंटे तक पानी बाहर फेंकते रहे। The voyagers showed tremendous fighting spirit. ये जो समुद्री यात्री थे इन्होंने Tremendous fighting spirit, tremendous means होता है वेरी ग्रेट इन अमाउंट, बहुत ज़्यादा फाइटिंग स्पिरिट दिखाई थी, उनके अंदर एक मजबूती थी। एंड डिफीटेड डेथ, और इस प्रकार से उन्होंने मृत्यु को हरा दिया। उसके बाद तीसरा सेक्शन आप देखते हैं, उसमें आपने पढ़ा है कि वो लोग सुरक्षित आयल एम्स्टर्डम पहुंच गए थे। तो थर्ड सेक्शन देखिए, victory of courage and optimism. अंतिम सेक्शन में क्या होता है कि आशावादी जो व्यक्ति होता है, जो साहसी होता है, उसकी विक्ट्री होती है। तो इनकी भी अंतिम में ये स्थिति हुई है। आंसर देखिए, everybody on board fought with undaunted courage. On board means होता है जो भी शिप पर थे। एवरीबॉडी ऑन बोर्ड यानी जहाज पर जो भी थे वो बड़े ही साहस और दृढ़ संकल्प के साथ लड़े। अनडॉन्टेड मीन्स होता है determined, without fear, to face the adverse weather condition. और उन्होंने विषम मौसम की परिस्थितियों का सामना किया। एडवर्स मीन्स होता है खराब, प्रतिकूल। In the midst of oceans, oceans means महासागर, महासागर के बीच में उन्होंने विषम या प्रतिकूल मौसम की परिस्थितियों का सामना किया डटकर। With the support of his children, अपने बच्चों के सपोर्ट के साथ, the narrator kept trying to save the ship. Narrator लगातार शिप को सेव करने का प्रयास करता रहा। In order to reach the two small island, ताकि वह दो छोटे छोटे आइलैंड्स यानी समुद्र के अंदर जो छोटे छोटे द्वीप होते हैं वहां तक पहुंचने का प्रयास किया। उसका नाम था Isle Amsterdam. They finally reached their destination. अंततः वह अपने डेस्टिनेशन में पहुंच गए। His son called him the best daddy and best captain. उसके बच्चे ने उस नैरेटर को, कैप्टन को संसार का सबसे अच्छा पिता और सबसे अच्छा कैप्टन कहा था। तो इस प्रकार से ये दूसरा क्वेश्चन हो गया। उसके बाद थिंकिंग अबाउट लैंग्वेज सेक्शन आता है। इसमें देखते हैं, we have come across words like gale and storms in the account. Account means होता है डिस्क्रिप्शन या चैप्टर। इस चैप्टर में हमारे पास दो शब्द आए हैं, गेल और स्टॉर्म, तूफान, झंझावात ऐसा। Here are two more words from the storm. यहाँ स्टॉर्म को के दो और शब्द होते हैं, उसको दो और तरीकों से कहा जाता है। पहला है टाइफून और दूसरा cyclone. How many words does your language have for storm? आप बताइए आपकी भाषा में कितने शब्द हैं स्टॉर्म के लिए, तूफान के लिए। तो आंसर देखिए, Our language has following words for storm. हमारे भाषा में ये शब्द हैं जिनको हम तूफान के लिए यूज करते हैं। पहला है आंधी, दूसरा है तूफान, तीसरा झंझावात और चौथा चक्रवात। तो आप ये लैंग्वेज में सीख सकते हैं। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, here are the term of different kind of vessels. यहाँ कई प्रकार के वेसल्स यानी आ, जो समुद्र की यात्रा में यूज होते हैं आ, मशीनें, उनके बारे में बताया गया है। पहला है yacht, boat, canoe, ship, steamer, schooner. Think of similar term in your language. आप भी अपने भाषा में बताइए कि पानी में चलने वाले इस प्रकार की मशीनों को क्या कहते हैं, इस प्रकार के जहाज़ों को क्या कहते हैं। तो यहाँ देखिए answer, similar term in our language are. हमारी भाषा में इस प्रकार के शब्दों के जो शब्द हैं वो इस प्रकार हैं, जैसे नाव, नौका, जहाज, कश्ती, डोंगी एंड पोत। आपने सुना होगा युद्धपोत, जलपोत, ये तो ये हमारी भाषा में है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, catamaran is a kind of boat. Catamaran जो है एक प्रकार की बोट होती है। Do you know which Indian language this word is derived from? क्या आप जानते हैं कि यह किस भारतीय भाषा से बनाया गया है, लिया गया है? चेक the dictionary, आप डिक्शनरी का भी यूज कर सकते हैं। तो आंसर देखिए, it is derived from Tamil word kattumaram. ये जो कैटामारन है ये तमिल के एक वर्ड कट्टूमारन मारम से बना है। कट्टू का मतलब होता है टू टाई एंड मारम का मतलब होता है boat. Its meaning is a boat with two hulls, और इसकी मत, इसका मतलब होता है एक ऐसा नाव जिसमें दो हल होते हैं। दो हल मीन्स होता है स्ट्रक्चर, मतलब उसमें दो नाव एक साथ जुड़ी होती हैं अलग अलग। फिर उसके बाद अगले क्वेश्चन में चलते हैं, have you heard any boatsman song? क्या आपने कभी नाविकों के बारे में, नाव चलाने वालों के बारे में कोई गीत सुना है? What kind of emotions do these song usually express? ये जो सॉन्ग होते हैं ये किस प्रकार की भावनाओं को व्यक्त करते हैं? तो जनरली जहाँ नदियाँ होती हैं या समुद्र का किनारा होता है वहाँ इस प्रकार के गीत ज़्यादा प्रचलित होते हैं। जहाँ नदी ही नहीं है वहाँ बोट्समैन के गीत कैसे होंगे, है ना। फिर भी हम लोग देख लेते हैं।
यस, हाँ, हमने सुना है। Such boatsman song express love and emotions for their family waiting for them. इस प्रकार के जो गाने होते हैं ये प्रेम और आ, अपनापन या सहानु भावनाओं को व्यक्त करते हैं अपनी फैमिली के प्रति जो उनका इंतजार करती हैं। These song call upon other sailor, ये जो सॉन्ग्स हैं, ये जो गीत हैं, ये दूसरे सेलर्स को, दूसरे नाविकों को जागृत भी करते हैं, कुछ कहते भी हैं। क्या कहते हैं? टू अवेक, उनको जगाते हैं, टू अराइज, उनको उठाते हैं, and set out to the sea, और सी के लिए सेट आउट मीन्स निकल पड़ने को कहते हैं। To explore, explore its rich wealth, इसकी आ, समुद्र की जो समृद्ध धन संपदा है उसको एक्सप्लोर करने, उसको ढूँढने के लिए निकल पड़ते हैं। These songs are full of inspiration, इस प्रकार के सॉन्ग प्रेरणा से, इंस्पिरेशन से ओतप्रोत होते हैं। And provide moral support to sad and disappointed boatman, और ये सॉन्ग जो हैं ये उन नाविकों को नैतिक सहायता, नैतिक सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं जो कि डिसअपॉइंटेड हो गए हैं, निराश हो गए हैं। उसके बाद अगला सेक्शन है लैंग्वेज के बाद वर्किंग विथ वर्ड्स, शब्दों के साथ कार्य करना। तो इसमें देखते हैं, पहला क्वेश्चन है the following words used in the text as ship terminology. नीचे दिए गए जो शब्द हैं ये जहाज़ों के अर्थ में यूज़ किए गए हैं, जहाज़ की डिक्शनरी के रूप में यूज़ किए गए हैं, जो जहाज़ के कलपुर्जों या उसके साथ जितने भी शब्दों का संयोजन होता है उसके साथ यूज़ किए गए हैं। Are also commonly used in another sense, और इनका कुछ अलग अर्थों में भी यूज होता है, उपयोग होता है। In what context would you use the other meanings, आप किन संदर्भों में इनकी अलग मीनिंग्स यूज करते होंगे, बताइए। तो देखते हैं, पहला है नॉट, है ना। तो नॉट को हम लोग क्या कहते हैं? एक नॉट जहाज की भाषा में हमने पढ़ा था कि ये नॉटिकल माइल यानी जहाज की गति कितनी होती है उसको नापने के लिए, या हवा की गति कितनी होती है उसको नापने के लिए यूज होता है। लेकिन इसका दूसरा यूज भी होता है। पहला देखिए, इन स्ट्रिंग और रोप, रस्सी में या तार के यूज में कैसे होता है। Tie a knot at the middle of the rope, कहता है कि मिडिल जो रस्सी का बीच का हिस्सा है उसमें टाई कर दीजिए, बांध दीजिए एक गांठ। तो यहाँ जो नॉट है वो गांठ के रूप में आया। फिर इसका दूसरा उपयोग है ऑफ हेयर, बाल वगैरह के बांधने के यूज में भी इसको कहते हैं नॉट। देखिए, a way of twisting hair into a small round shape, बड़े बड़े बाल हों, खासतौर से महिलाओं के, लड़कियों के, तो उनके बालों को पीछे की तरफ एक राउंड आकार में बांध देना, इसको भी नॉट कहते हैं। एग्जाम्पल देखिए, she tied a loose knot, उसने अपने बालों को लूज यानी ढीला बांध दिया। उसके बाद तीसरा इसका यूज है इन वुड, लकड़ी में इसका कैसा यूज होता है? Hard round spot in a piece of wood where there was once a branch. आपने देखा होगा कि जब हम लकड़ी को चीरते हैं तो कई जगह आपको गोल गोल निशान मिलते हैं, ऐसा लगता है कि उसमें बहुत सारे सर्कल्स बने हैं, वृत्त बने हैं। अब वो अक्सर जहाँ से कोई शाखा निकलती है वहाँ बन जाते हैं, तो उसको भी नॉट कहते हैं। चौथा देखिए, ग्रुप ऑफ पीपल। अगर कई सारे लोग इकट्ठा हैं छोटे छोटे समूहों में तो उसको भी नॉट कहते हैं। देखिए, small group of people standing close together, अगर छोटे छोटे ग्रुपों में लोग खड़े हैं तो उसे भी नॉट कहते हैं। और अंतिम में ऑफ मसल्स, कई बार क्या होता है कि क्रोध की वजह से या नर्वस सिस्टम की वजह से हमारे पेट की आंतें या और भी कोई मसल्स जो है वो उलझने लगती हैं, टाइट होने लगती हैं, तो उसे भी नॉट कहते हैं। एग्जाम्पल देखिए, a tight hard feeling in the stomach etcetera. पेट में या अन्य कई जगहों पर जो आपको हार्ड फीलिंग महसूस होती है आंतों में या कि मसल्स में, उसको भी नॉट कहते हैं। उसके बाद दूसरा वर्ड है स्टर्न। स्टर्न मीन्स हमने पीछे वहाँ पढ़ा था जहाज में कि इसका बैक होता है, जहाज का पिछला हिस्सा, लेकिन इसका दूसरे अर्थों में भी यूज होता है। पहला, वेरी सीरियस और अनफ्रेंडली वे, सॉरी यहाँ ई अलग से लगा है, इसका यूज नहीं है। तो या आ, मतलब अनफ्रेंडली, मित्रतापूर्ण आपका व्यवहार ना हो या कोई गंभीर बात हो तो वहाँ हम स्टर्न का यूज करते हैं। जैसे एग्जाम्पल देख लीजिए, his voice was stern, उसकी आवाज़ में नाराज़गी थी, कठोरता थी। उसके बाद दूसरा है एक्सप्रेसिंग स्ट्रांग डिसअप्रूवल, किसी चीज़ को मजबूती से नकार देना, सिरे से, सिरे से नकार देना जिसको हम लोग कहते हैं, उसमें भी स्टर्न का यूज होता है। उसका एग्जाम्पल देखिए, he gave me a stern look, उसने मुझे बड़े ही डिसअप्रूवल नज़रों से देखा, नकार, ऐसा लगा जैसे उसने मुझको नकार दिया हो। उसके बाद आता है बूम। बूम हमने देखा था कि ये पोल होता है जहाज में, लेकिन यहाँ इसका और भी अर्थों में यूज होता है। बूम का पहला यूज है लाउड नॉइज, जहाँ तेज आवाज़ होती है उसको बूम कहते हैं। उसका एग्जाम्पल देखिए, the distant boom of the guns, जब गोली चलती है तो जो आवाज़ आती है उसको भी बूम कहते हैं। इसका दूसरा भी यूज होता है रैपिड ग्रोथ, अगर किसी चीज़ में तेज़ी से वृद्धि होती है उसको भी बूम कहते हैं। एग्जाम्पल देखिए, there is a sudden boom in the car market, car market में अचानक ही बढ़ोतरी हो गई है।
और तीसरा इसका यूज है टू इंक्रीज इन पॉपुलैरिटी, अगर किसी की लोकप्रियता बढ़ती है तो उसको भी बूम कहते हैं। उसके बाद अगला देखिए हैच। हैच हमने देखा था जहाज की भाषा में गेट होता है, दरवाजा होता है, डोर होता है, लेकिन इसका और भी यूज होता है। यहाँ देखिए to produce a young one, अगर कोई नया बच्चा आता है, चाहे वो मुर्गी का हो या अंडे के बाहर आता हो, उसको हैच कहते हैं। यहाँ देखिए four chicks were hatched by the hen, मतलब मुर्गी के द्वारा चार बच्चे दिए गए। उसके बाद है इसका दूसरा यूज एन एक्ट और इंस्टेंट, कोई भी घटना या उदाहरण जो है उसमें भी हैच का यूज होता है। जैसे they hatched a plot against me, उन्होंने मेरे खिलाफ एक योजना बनाई है, है ना, तो इसमें हैच का यूज हुआ। फिर उसके बाद अगला वर्ड है एंकर। एंकर हमने पढ़ा था कि ये जहाज को कहीं रोकने के लिए आ, होता है, जिसको हम लंगर बोलते हैं। तो उसका दूसरा यूज़ क्या है, आपने टीवी में देखा होगा जो चिल्लाता है वो एंकर होता है, तो उसको कहते हैं होस्ट ऑफ एन इवेंट। किसी भी इवेंट का जो होस्ट होता है, जो उस कार्यक्रम को आ, बताता है उसके बारे में, तो उसे होस्ट कहते हैं, एंकर कहते हैं। और दूसरा a person who can be relied upon for support, अगर किसी पर आप निर्भर रहते हैं तो वो व्यक्ति भी एंकर कहलाता है। और तीसरा to fix something firmly in position so that it can not move, किसी चीज़ को अपने स्थान पर फिक्स कर देना, मजबूती के साथ जमा देना ताकि वो मूव ना कर सके, उसे भी एंकर्ड कहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है वर्किंग विथ वर्ड में the following three compound words end in ship. ये आपको आगे जो तीन शब्द मिलेंगे वो शिप में समाप्त हुए हैं। What does each of them mean, इन तीनों का मतलब क्या है। तो देखिए पहला पहला वर्ड है एयरशिप। यहां देखिए अंतिम में शिप है, तो एयरशिप क्या होता है? ये lighter large aircraft without wings, एक ऐसा एयरक्राफ्ट होता है, एक ऐसा हवाई जहाज होता है जिसमें विंग्स नहीं होते, पंख नहीं होते, बहुत बड़ा होता है, हल्का होता है। फिल्ड विथ गैस, जिसमें हवा भरी होती है, which is lighter than air, जो हवा से भी हल्का हो जाता है, एंड ड्रिवन बाय इंजन्स, और इंजन के द्वारा उसको चलाया जाता है। आप इसकी इमेज देख लीजिए, ऐसा होता है। यहाँ देखिए इसमें हवा भरी रहती है तो हवा में ये उठ जाता है और आगे जाना हो तो इसमें इंजन लगे होते हैं जो इसको आगे पीछे करते हैं। खास तौर से इसका उपयोग माल ढोने में, सामान को, बड़े सामान को यहाँ वहाँ ले जाने में किया जाता है।
उसके बाद दूसरा है फ्लैगशिप। फ्लैगशिप का मतलब क्या होता है? The ship in the fleet which carries commanding admiral. जो सेना में, नेवी में कमांडिंग स्तर के अधिकारी होते हैं, उसमें उसको ले जाने वाला जो शिप होता है उसे फ्लैगशिप कहते हैं। और इसकी दूसरी मीनिंग भी होती है the most important product, service, building etcetera. कोई भी बिल्डिंग हो, कोई सेवा हो या कोई उत्पाद हो जो बहुत महत्वपूर्ण हो, उसको भी फ्लैगशिप कहते हैं। जैसे सैमसंग अपने फ़ोनों को लॉन्च करता है तो कहते हैं कि सैमसंग ने एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन लॉन्च किया है, मतलब अच्छा। That an organisation owns or produces. उसके बाद आता है राइट शिप। ये राइट शिप क्या होता है? नाम से ही पता है कि ऐसा शिप जिसमें राइट हो। <laughs> आगे देखते हैं, a small ship that stays at a particular place at sea. एक ऐसा जहाज जो समुद्र में किसी खास जगह पर खड़ा रहता है, and that has a powerful light on it, और जिसमें बड़ी तेज रोशनी होती है, उसमें एक लाइट सिस्टम होता है टू गाइड अदर शिप, और वो दूसरे जहाज़ों को रास्ता दिखाता है, तो उसे राइट शिप कहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीन में आ जाएं। The following are the meanings listed in the dictionary against the phrase take on. कहता है कि टेक ऑन की जो मीनिंग्स हैं डिक्शनरी में वो नीचे दी गई हैं। मैंने उसको यहाँ नहीं लिखा है, आप बुक में देख लीजिएगा। मैं इसका आंसर बस दिया हूँ। Locate the meaning in which it is used in the third paragraph of the account. Account मैंने बताया डिस्क्रिप्शन होता है, यानी चैप्टर जो है, इस चैप्टर में थर्ड पैराग्राफ में टेक ऑन का जहां यूज हुआ है उसको बताइए और उसकी मीनिंग भी बताइए। तो आंसर देखिए, द वर्ड्स आर, शब्द कौन से हैं? We are, we take on two crewman, American Larry Wizard and Swiss Hub Scissor to help us tackle. ये यहाँ शब्द आया है और इसका यहाँ यूज होता है टेक ऑन का। यहाँ टेक ऑन का मतलब है टू एम्प्लॉय, किसी को नौकरी पर रखना। तो यहाँ कहता है कि उन्होंने दो और लोगों को जहाज चलाने के लिए रखा था, एम्प्लॉय किया था। एक अमेरिकन रैली विजर थे और एक स्विस। यहाँ तीन एस नहीं है, एक ही एस है। तो उनको प्रॉब्लम या सिचुएशंस में मदद करने के लिए उनको नियुक्त किया था। इस प्रकार से आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम अगले चैप्टर के एक्सरसाइज या उसके टेक्स्ट को समझेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।